नमस्कार, मैं दौलत शर्मा और आप देखना शुरू कर चुके हैं S P N nine news. लगातार जैसे जैसे 2024 का चुनाव सामने आ रहा है और वैसे ही बीजेपी की मुश्किल यहाँ बढ़ती हुई नजर आ रही है, चाहे वो किसानों का मुद्दा हो, पहलवानों का मुद्दा हो, चाहे राहुल जिस तरीके से विदेश में जाके मोदी सरकार को घेर रहे हो, तो लगातार मोदी सरकार यहाँ 2024 के पहले घिरती नजर आ रही है और कमजोर दिखाई दे रही है। यहाँ पे आप देख रहे हैं कि बीजेपी जो है अपने 9 साल पूरे होने का पूरे अच्छे से जश्न मना रही है और अपनी लिस्ट दिखा रही है कि उन्होंने कितने अच्छे काम किए हैं। लेकिन यहाँ पे कांग्रेस ने उनको रोका है और एक बड़ा दावा ठोका है कि आप अपने जो है अच्छे कामों की लिस्ट तो दिखा रहे हैं कि आपने क्या-क्या कीर्तिमान हासिल करें, लेकिन आपके भ्रष्टाचार की लिस्ट जो है उससे भी बड़ी है। और एक ये बड़ा खुलासा जो है कांग्रेस ने किया है, उनका दावा है कि उनके पास सबूत हैं और जिस तरीके से अभी तक के जो 13 प्रधानमंत्री ये कीर्तिमान स्थापित नहीं कर पाए, लेकिन पीएम मोदी के नाम एक कीर्तिमान स्थापित हुआ है जो पिछले 9 साल में सबसे ज़्यादा उन्होंने भारत के ऊपर कर्ज चढ़ा है। मैं रिपोर्ट आपके सामने पढ़ूंगा और बताऊंगा कि किस तरीके से ये कर्ज उनके ऊपर चढ़ा है। प्रवक्ता है कांग्रेस की सुप्रिया श्रीनेत, उन्होंने कहा है मोदी सरकार 9 साल का जश्न मना रही है तो जरूरी है कि उनको आईना भी दिखाया जाए। narendra modi जो कीर्तिमान स्थापित किया है, जो इस देश के 14 प्रधानमंत्री इससे पहले नहीं कर पाए हैं। इस देश में 14 प्रधानमंत्री ने कुल मिलकर 55 लाख करोड़ का कर्ज लिया है। छियासठ सालों में 14 प्रधानमंत्रियों ने कुल 55 करोड़ रुपए का कर्जा लिया और हर बार रेस में आगे रहने की चाहत में narendra modi जी पिछले 9 साल में हिंदुस्तान का कर्जा तिगुना कर चुके हैं। कितनी बड़ी बात है कि जो देश जहां संभालने की बात करते हैं, देश नहीं बिकने दूंगा, देश को बचा कर रखूंगा, वहां 9 सालों में इतना बड़ा कर्जा चढ़ा चढ़ा दिया है देश पर। ये बात दावा है कांग्रेस का। 100 लाख करोड़ से ज़्यादा का कर्जा उन्होंने मात्र 9 साल में ले लिया है। सुप्रिया का दावा है 2014 तक भारत पर 55 लाख करोड़ का कर्जा था, जो अभी एक सौ पचपन पचपन करोड़ तक जा पहुंचा है। और इस पर बीजेपी लगातार जो है जवाब दे रही है, लेकिन वो जवाब इतने वाजिब नहीं है। बीजेपी हमेशा जो करती है अपने जवाबों में राजनीति छुपा के रखती है और जो भी मुद्दा चल रहा होता है उसको आगे पीछे करने की कोशिश करती है। और इस बार भी यही कोशिश की गई। जो केंद्रीय वित्त केंद्रीय मंत्री हैं उनसे भी जवाब लिया गया और उन्होंने जो जवाब लिखा है वो हम आपको बताएंगे। वित्त मंत्री ने बताया 31 मार्च 2023 तक स्थिति के अनुसार केंद्र सरकार के ऋण देनदारियों की कुल राशि लगभग 155.8 लाख करोड़ रही। जीडीपी का सत्तावन पॉइंट परसेंट फीसदी होने का ये अनुमान लगाया जा रहा है, लेकिन इसके ऊपर अभी भाजपा पूरी तरीके से खुल के नहीं आई है। और देखा जाए, इसकी जांच की जाए तो ये सवाल उठता है कि क्या कांग्रेस के दावे के मुताबिक मोदी सरकार के दौरान कर्ज बेतहाशा वृद्धि की गई है। और रिपोर्ट के मुताबिक देखा जाए तो ये काफ़ी हद तक सही बैठ रहा है कि तेरह देखा जाए तो पैंसठ साल और ये नौ साल, तो उसमें भारत के ऊपर जो देखा गया है कि कर्जा जो फीसदी है वो बढ़ता हुआ नज़र आ रहा है। और यहाँ पे जहाँ प्रधानमंत्री narendra modi बड़े-बड़े वादे करते हैं कि हमने ये किया है, हमने इनको पेंशन दी है, हमने जो है इतना विस्तार किया है, देश का नाम बनाया है, विश्वगुरु बनाया है, लेकिन जो स्टैटिक्स दिखाते हैं वो तो कुछ और ही यहाँ पे नजर आ रहे हैं। और कांग्रेस ने भी बड़ा दावा किया है और कांग्रेस का कहना है कि ये जो सबूत हमने प्राप्त किए हैं, जो रिकॉर्ड्स हैं, उन रिकॉर्ड्स को ले जाकर सुप्रीम कोर्ट में हम दिखाएंगे और जल्द ही अर्जी डालेंगे कि इसकी जांच हो कि आखिर इतना जो कर्जा लिया गया है वो modi सरकार ने कहाँ कहाँ लगाया है। और भी ऐसी खबरें और विश्लेषण जानने के लिए देखते रहिए SPN9news। धन्यवाद।